भारत के लिए भी एक ये पॉलिटिकल रिस्क है। आपने दोस्ती का हाथ बढ़ाया और आपने भेंट करी अपने पाकिस्तानी काउंटर पार्ट के साथ, तो उसके बाद कुछ आतंकवादी हमला हो सकता
फौज भारत को किस तरह देखती है?
है। Pakistan में कहा जाता है कि देश एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है, ये पचहत्तर साल से नाजुक मोड़ चला आ रहा है।
चला आ रहा है। वाजपेयी से क्या बात हुई थी कार में?
<laughs>
क्या वो भारत का डिप्लोमेटिक फेलियर था?
ज़रूर गलतियाँ हुई और आ, मेरे ख्याल से हमारे सिस्टम ने उन गलतियों को समझा।
परवेज़ मुशर्रफ को आगरा आने का न्योता दिया, फिर आपको कहा गया कि आप एक पर्चा लेकर वाजपेयी के पास जाएंगे। क्या था उस पर्चे में और क्या बात हुई थी?
तो मैं अंदर गया और उन्होंने उन्होंने देखा मेरी तरफ, उनको लगा कुछ बहुत महत्वपूर्ण बात होगी जो कोई निजी सचिव यहाँ पे खुद आया है और मीटिंग को इंटरप्ट किया है। तो उन्होंने वो पढ़ा फिर और मुशर्रफ साहब को उस समय कहा कि जनरल साहब ये आपने क्या बोला।
नवाज शरीफ और आर्मी में बन नहीं रही थी, इस वजह से उरी अटैक हुआ और उसके बाद भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक की। क्या कहानी थी उसकी?
शायद आर्मी नाखुश थी कि भारत के तरफ नवाज शरीफ बहुत करीब जा रहे हैं। उसके बाद भारत ने जो जवाब दिया 2016 और 19 में, ये एक मैसेज पहुंच गया कि अब भारत इस तरह के अटैक्स को चुपचाप नहीं देखेगा।
तेईस फरवरी मेरे ख्याल से जब इमरान खान का कॉल आया था सोहेल महमूद का कि खान साहब बात करना चाहते हैं प्रधानमंत्री मोदी से, क्या हुआ था उस रात?
विषय उन्होंने नहीं बताया। आ, मैंने चेक किया, किताब में मैंने नहीं कहा किससे चेक किया, चेक किया और मैंने वापस उनको ये जवाब दिया कि आ, मैं आ, इस समय हमारे प्रधानमंत्री नहीं अवेलेबल हैं, आपको कुछ कहना है तो।
नमस्ते, ये लल्लनटॉप है और आप किताबों से जुड़ा खास कार्यक्रम किताबवाला देख रहे हैं। किताबवाला में आज हमारे मेहमान हैं Ajay Bisaria. Ajay Bisaria Pakistan और कनाडा में भारत के हाई कमिश्नर रहे, पोलैंड और लिथुआनिया में राजदूत के तौर पे काम किया। उनकी एक मज़ेदार किताब आई है Anger Management के नाम से। मेरी शुरुआत जो मैं इंटरव्यू की करना चाहता हूँ कि इन्होंने इस किताब का नाम Anger Management क्यों रखा, क्योंकि कई लोग इसको सेल्फ हेल्प की किताब समझ रहे हैं। सर, ये इस नाम के पीछे की वजह क्या थी?
देखिए, एक इस नाम को लेके हमने थोड़ा सोचा और सोचा कुछ हट के नाम दिया जाए इस किताब का, जिससे कि जो लोग भारत Pakistan विषय में रुचि रखते हैं मगर फॉरेन रिलेशंस एक्सपर्ट नहीं हैं, उनको भी कुछ लगे कि कुछ नई बात है, उनके लिए कुछ है इसमें। तो जब एक सीरियस स्तर पे हमने देखा इस इन संबंधों में एंगर, गुस्सा, आक्रोश की बहुत जगह है। तो आपने देखा होगा कि शुरुआत से चाहे पार्टीशन हो, पार्टीशन के राइट्स हों, उसके बाद चार युद्ध हुए हमारे बीच, उसके बाद आतंकवादी घटनाएं हुई जिसमें भारत में बहुत क्रोध और आक्रोश जनरेट हुआ। उसके अलावा कई बार Pakistan को टेरिटरी की शिकायत रही कश्मीर के बारे में, सियाचिन के बारे में। तो एक आक्रोश का एक मेटाफर गुस्से का हमेशा रहा है इस रिलेशनशिप में। और जब हम नीति की बात करते हैं तो जैसे कई बार बात होती है कि इस आक्रोश पे नियंत्रण करना ज़रूरी है, इसको समझना ज़रूरी है। तो नीति के तौर पे, पॉलिसी के तौर पे हम ये प्रयास करते हैं कि इस एंगर को कंट्रोल किया जाए, मैनेज किया जाए। और साथ ही साथ ये कहा जाता है कि इस दुविधा को आप रिजॉल्व नहीं कर सकते। ये दो दो देश हैं जिनमें बहुत गहरे डिफरेंसेस हैं, इनको रिजॉल्व करना नामुमकिन के बराबर है। तो हम क्या करें कि हम मैनेज करें कि बहुत बड़ा कोई हादसा ना हो जाए, बहुत बड़ी प्रॉब्लम ना खड़ी हो जाए, तो इसे मैनेज करते रहना चाहिए। तो ये बातचीत रहती है। ये एक पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन नहीं है कि आप हमेशा ही अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, मगर ये एक एक तरह से जब नीति पॉलिसी की बात होती है तब हम इस बारे में भी कहते हैं कि हम अपने शॉर्ट टर्म जो पैशंस हैं उन पे नियंत्रण रखें और अपने लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट को नज़र में रखें और उनके हिसाब से पॉलिसी फॉलो करें। और ये ये अगर मैं राय दूं तो ये स्पेशली Pakistan के लिए ज़्यादा वैलिड है कि आप अपने लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट को मैनेज करें। और उसके अलावा जैसे आपने कहा कि अगर किताब की बिक्री नहीं होती जियोपॉलिटिक्स पढ़ने वाले लोगों में, तो शायद मैनेजमेंट वाले लोग या सेल्फ हेल्प ग्रुप वाले लोग <laughs> शायद इस किताब को पढ़ते।
तो अभी आप समझ गए होंगे कि ये किताब जो है ये भारत और Pakistan के रिश्तों में जो तनाव चलता आ रहा है पचहत्तर सालों से, उसके बारे में है। पूरा नाम है anger management, troubled diplomatic relation relationship between India and Pakistan. Sir, ये ट्रबल डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप जो है इसकी वजह वजह क्या रही है? जो आपने चार वजहें गिनाई हैं कि quest for building a new national identity based on religion, दूसरा गैरिसन स्टेट, तीसरा इलेक्शंस डिस्पैरिटी और चौथा ग्लोबल इम्पैक्ट्स, इसके बारे में आप थोड़ा समझाएँ।
तो देखिए, वजहें बहुत बहुत वजह हैं। एक तो जैसे आपने उल्लेख किया, पूरे रिश्तों में अगर आप देखें क्या क्या थीम्स रही हैं, तो एक टेरिटरी की थीम रही है, कश्मीर की प्रॉब्लम और उसमें जो Pakistan का मत है कि वो कश्मीर बनेगा Pakistan. उसके अलावा सिक्योरिटी के मसले कि Pakistan को शुरू में लगा कि भारत उनके अस्तित्व को मिटाना चाहता है। उसके अलावा आइडियोलॉजी के मसले, ये शुरू में जब दो देश पैदा हुए, ये एक टू नेशन थियरी के बेसिस पे आ, इन ये आर्ग्यूमेंट दिया गया था कि आ, हिंदू और मुस्लिम अलग कौम है, इनको अलग देशों की ज़रूरत है। तो कई तरह के कारण थे जिन्होंने रिश्तों में भी खटास पैदा करी। तो ये थीम्स हैं। और एक सेंट्रल इशू जो रहा है वो रहा है Pakistan का आइडेंटिटी क्राइसिस, कि Pakistan के अंदर ये फैसला नहीं हुआ ऑफिशियल नैरेटिव में कि हम किस प्रकार का देश हैं। हम ऐसा देश हैं जो भारत के साथ स्वतंत्र हुआ और अब एक स्वतंत्र देश है और अब अपने अपना नया संविधान लिखेंगे और आगे बढ़ेंगे भारत के साथ, या हम अपनी आ, सारी आइडेंटिटी है वो अपने एक रिलीजन से, आ, मुस्लिम होने से हम उसको ड्रॉ करें और फिर आगे बढ़ें। तो ये एक दुविधा, ये एक क्राइसिस हमेशा से आ, इन रिश्तों पे भी प्रभाव डालता रहा।
आपने जो अभी एक बात कही कि नेशनल आइडेंटिटी क्राइसिस जो उनका था, तो वो किताब पढ़ने के दौरान मुझे एक इंटरेस्टिंग बात पता चली कि Pakistan अपने ऑफिशियल नैरेटिव में मीर कासिम को पहला पाकिस्तानी मानता है।
हम्म।
इसकी वजह क्या थी, क्या चाहते थे वो?
एक ऑफिशियल नैरेटिव बनाया गया नेशनलिज्म के लिए और जब नया देश बना, ये आप देखेंगे कि पोस्ट कॉलोनियल हिस्ट्री में ये कई बार हुआ है कि देश जब नए आज़ाद होते हैं वो अपना एक नया अस्तित्व, अपना आइडेंटिटी को, अपनी नई पहचान बनाने के लिए कई चीज़ें करते हैं और कई बार एक नैरेटिव बनाते हैं जो अपने को अपने कॉलोनियल पास्ट से दूर करने के लिए एक प्रयास होता है। मगर जो Pakistan ने किया कि वो न केवल ब्रिटिश राज या ब्रिटिश भारत से दूर अपने को रखना चाह रहे थे, अपने आप को भारत से भी दूर रखना चाह रहे थे। तो they wanted to be the other of India कि हम भारत से भी भिन्न हैं, हम ब्रिटिश राज से भी भिन्न हैं। तो एक नया उनके ऑफिशियल नैरेटिव में एक नैरेटिव पेश किया गया जिसमें कहा गया कि हम पहला जो अरब कॉन्क्वेस्ट हुआ सिंध का, उसके उस समय जो लोग आए वो हमारे एंसेस्टर्स हैं, वो हमारे पूर्वज हैं, वो वो वेस्ट एशिया से आए थे, हम साउथ एशियन नहीं हैं। तो इस प्रकार का एक नैरेटिव उनकी ऑफिशियल मीडिया में शुरू हुआ, उनकी टेक्स्ट बुक्स में पहुंचा, तो इस तरह से लोगों को पढ़ाना शुरू किया। अब अब कंटेम्प्रेरी टाइम्स में आके ये नैरेटिव जो है लोग उस पर सवाल उठा रहे हैं कि ये ये हमें क्यों पढ़ाया गया, पाकिस्तान स्टडीज़ में हमको ये सब क्यों बताया गया, क्योंकि जाहिर है ये सब झूठ था।
इसी नैरेटिव की कड़ी में एक बहस शुरू होती है जिन्ना के समय, मुस्लिम वर्सेस इस्लामिक नेशन। जब एक किस्से का आपने जिक्र किया है कि लियाकत अली खां ऑब्जेक्टिव प्रिंसिपल का पर्चा लेकर जाते हैं जिन्ना के पास और जिन्ना गुस्से में पर्चा फेंक देते हैं। जिन्ना क्यों नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान इस्लामिक राष्ट्र बने, वो मुस्लिम राष्ट्र पर जोर क्यों देते थे?
देखिए, उस समय की जो समझ थी, श्री प्रकाश की जो समझ थी और जिन्ना की जो समझ थी, वो ये थी कि इस्लामिक का अलग एक तात्पर्य हो जाता है कि इस्लामिक मतलब कि एक पॉलिटिकल इस्लाम से संबंधित और एक शरिया लॉ से संबंधित एक एक इस्लामिक कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो रही है, जबकि एक मुस्लिम नेशन का ये सिंपली मतलब था कि यहाँ मुस्लिम फेथ को मानने वाले लोग रहते हैं। तो ये एक अंतर श्री प्रकाश की समझ में था कि जिन्ना चाहते थे कि मैं एक मुस्लिम देश बनाऊं, क्योंकि उनका जो सारा पाकिस्तान का आंदोलन था, पाकिस्तान मूवमेंट था, वो था टू नेशन थियरी के बेसिस पे कि जो पहले उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का भारत था उसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान और हिंदू और मुस्लिम अलग कौम थी, एक अलग निवास की ज़रूरत थी मुस्लिम्स के लिए। मगर जो कंसेप्शन था वो शायद एक सेक्युलर मुस्लिम देश बनाने का था उस समय। मगर जिन्ना एक साल के अंदर गुजर गए स्वतंत्रता के बाद, और जो उनके सक्सेसर्स थे उनका एक अलग नज़रिया था इस बारे में। तो वो एक Islamic state based on an Islamic law, Islamic constitution बनाना चाहते थे, जबकि शायद जिन्ना का नज़रिया कुछ अलग था। तो जिन्ना के बायोग्राफर्स इस बात का जिक्र करते हैं कि जिन्ना को वो कबूल नहीं था, मगर he did not live long enough to be able to implement the blueprint of his idea of Pakistan.
इस बारे में बार बार श्री प्रकाश का जिक्र आता है। श्री प्रकाश Pakistan में भारत के पहले हाई कमिश्नर थे और नेहरू ने उनको Pakistan इसलिए भेजा कि उनकी जिन्ना से थोड़ी करीबी थी। श्री प्रकाश की कहानी क्या है?
Shri Prakash एक कांग्रेस के वर्कर थे, एक स्वतंत्रता आंदोलन में उन्होंने भाग लिया, नेहरू के साथ उन्होंने काफ़ी कुछ काम किया। फिर वो एक पॉलिटिशियन थे जो भारत की उस समय की असेंबली में भाग लेते थे, प्री इंडिपेंडेंस असेंबली में, और जिन्ना से भी वो करीब थे। और जो सारे Pakistan पॉलिटिशियंस गए ज़्यादातर इस तरफ से गए, उत्तर प्रदेश में थे। तो वो एक काशी में रहने वाले ब्राह्मण थे और उनको तीन दिन पहले और कुछ दिन पहले स्वतंत्रता से पहले फ़ोन आया नेहरू का कि आप जाइए, आप Pakistan पहुंचिए। और उनका बिल्कुल मन नहीं था, क्योंकि उनको लगता था कि ये Pakistan का आइडिया ही बिल्कुल गलत है कि इसको नहीं बनना चाहिए, भारत एक है। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता के लिए काफ़ी आंदोलन किया था, तो उनको ये सब गलत लगता था। मगर फिर भी नेहरू ने कहा तो उन्होंने सोचा चलिए मैं चलता हूँ, देखता हूँ कैसे ये नया राष्ट्र चलता है कुछ, और फिर मैं वापस आ जाऊँगा। तो नेहरू ने बोला आप आके देख आइए, आप, आपको ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं, इस, इसका फैसला बाद में करते हैं। तो वो भारत के राजदूत बन के गए। एक होटल में आ, कराची में उनको <laughs> एक कमरा दिया गया, वो भारत का राजदूतावास बन गया। वहाँ उन्होंने पंद्रह अगस्त को एक झंडा लिया और वो लगा दिया और खुद वंदे मातरम गाया, क्योंकि वहाँ पे एक क्वायर जो आने वाली थी गायकों की या लड़कियाँ जो आने वाली थी, वो उनके जो एक कांग्रेस के कॉलीग थे उन्होंने नहीं भेजा, तो उनको खुद वंदे मातरम भी गाया। मगर वो फिर वापस आए और अपने पूरे टेन्योर में जो एक डेढ़ साल वहाँ रहे, उन्होंने काफ़ी बातचीत करी Pakistan में, मगर हर समय वो अपने इस व्यू की अभिव्यक्ति ज़रूर करते थे कि भाई ये शायद नहीं बनना चाहिए था और अगर बन गया है तो एक साथ हमें एक साथ मिल के काम करना चाहिए। तो वो काफ़ी नाखुश रहे अपने टेन्योर में।
तो इसी से मेरा एक सवाल आता है कि डिप्लोमेट्स की जो पर्सनल ओपिनियन होते हैं या फिर उनकी पर्सनल ट्यूनिंग होती है सामने वाले देश के साथ, उसका कितना इम्पैक्ट पड़ता है दो देशों के रिश्तों पर?
देखिए, ये कुछ इम्पैक्ट होता है ज़रूर व्यक्तित्व का, आपकी पर्सनैलिटी का, आपके अपने क्या बायसेस हैं उसका। मगर जैसे जैसे हमारी डिप्लोमेसी और हमारी नीति इवॉल्व करी तो लीडरशिप की जो रूल्स हैं और एक डेमोक्रेसी में लीडरशिप के जो नीति पर जो जनरल डायरेक्शन है उसी पे आप काम करते हैं आज के डिप्लोमेट्स। बट कई बार कुछ ऐसे नाजुक मोड़ होंगे या कुछ ऐसे ऐसी स्थिति आएगी इतिहास में जब इतनी ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है और जो राजनयिक, जो डिप्लोमेट ज़मीन पर है उस पर पूछा जाएगा भाई आपका क्या विचार है, और कुछ बिल्कुल नया हो रहा हो, हो कुछ अलग हो रहा हो, तो उसमें आप अपने विचार दे सकते हैं और वही वो भी शायद वही नीति बन जाए। तो कई बार आपने देखा होगा इतिहास में और इस भारत पाक इतिहास में कई बार ये हुआ कि जो वहाँ पे राजनयिक था, जो डिप्लोमेट था, उसने ज़मीनी हालात पर जो बयान किया घर आके, उसके बेसिस पे नीति बनी आगे कि कुछ बदल रहा है, कुछ हमें अलग करना चाहिए।
तो डिप्लोमेट्स को लेकर एक मज़ेदार कोट मुझे किताब में पढ़ने को मिला कि वो इतिहास को दोहराने के लिए अभिशप्त थे। They were mostly condemned to repeat history. इतिहास कैसे इम्पैक्ट डालता है डिप्लोमेट्स के फैसलों पे या फिर रिलेशनशिप्स पे?
देखिए, इतिहास और स्पेशली भारत पाक इतिहास एक बहुत बड़ा प्रभाव डालता है इन संबंधों पर। और इस इस नैरेटिव में, इस कहानी में जो छिहत्तर वर्षों का एक अकाउंट है, एक प्रैक्टिशनर्स अकाउंट है, उसमें ये साफ हो जाता है कि कई बार एक साइक्लिकल प्रोसेस चलती है कि कई चीज़ें जो हमने इतिहास में देखी हैं वो दोहराती हैं, वो दोबारा आती हैं। और इसीलिए ज़रूरी है एक राजनयिक को कि वो इतिहास को समझे और ज़रूरी ये नहीं है कि वो उसकी बंदिशों में ही रहे, कि उसको तोड़ के आगे भी बढ़ना आवश्यक होता है, because you don't want to keep repeating the mistakes of the past. You need to learn your lessons from the past and go ahead. तो इतिहास जो सबक सिखाता है उन्हें हम सीखना ज़रूरत ज़रूरी है और आगे बढ़ना ज़रूरी है। और मेरे ख्याल से ये भी आ, अपने जहन में रखना ज़रूरी है कि कई चीज़ें हैं जो बिल्कुल एग्जैक्टली नहीं होंगी उस तरह जिस तरह पहले हुई, आगे बढ़ के कुछ अलग ट्विस्ट के साथ इतिहास आ सकता है। तो आ, कहा जाता है we are condemned to repeat history, but we also have the luxury of being able to learn from history, कि आप कुछ उसमें से सीख पाएँ और आप आगे बढ़ें।
Pakistan के कॉन्टेक्स्ट में हम देखते हैं कि जब हमने शांति की कोशिश की, आ, हम उनके नेताओं से बातचीत करने गए कि हम रिश्ते सुधारते हैं, उसके कुछ ही समय बाद कोई अटैक हो जाता है या फिर लड़ाई हो जाती है। हम कारगिल, पुलवामा और कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। क्यों ऐसा क्यों होता है कि Pakistan वो साइक्लिक जो चला आ रहा है वो रुक नहीं रहा है?
तो ये प्रॉब्लम हमारे साथ रही है पिछले तीन दशकों से। ये ये है आतंकवाद, टेररिज्म की प्रॉब्लम, और इसके साथ जुड़ जाती है एक और प्रॉब्लम जो Pakistan के अंदर के सिविल मिलिट्री टेंशन की प्रॉब्लम। तो अगर भारत में कई मान लीजिए सिविलियन से बात कर रहे हैं और उस बारे में कभी-कभी Pakistan की सेना नाखुश है, आर्मी नाखुश है, तो एक जो टेररिज्म होता है वो उसकी भी अभिव्यक्ति है। क्योंकि मैं ये नहीं मानता कि कोई हमारे खिलाफ मेजर जो टेररिज्म हुआ है कभी आर्मी के की ब्लेसिंग के बिना हुआ। हमेशा Pakistan आर्मी इससे जुड़ी हुई है, वो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस का इस्तेमाल करती है भारत के ख़िलाफ़। तो प्रॉब्लम ये हो जाती है जैसे 1999 में जब प्रधानमंत्री वाजपेयी लाहौर बस यात्रा पर गए, तब वहाँ के जनरल मुशर्रफ नाखुश थे इस बारे में और वो कह रहे थे this is all a lot of hot air, ये बेकार की विज़िट है, ये क्यों हो रही है, जबकि नवाज शरीफ ने उनको निमंत्रण दिया था। और क्या हुआ फिर उसके बाद कारगिल हुआ और उसके बाद वहाँ पे Pakistan में कू हो गया, तो Pakistan आर्मी ने पूरी सत्ता संभाल ली। तो ये एक बड़ा कारण है इसके का, इस वजह से भारत के लिए भी एक ये पॉलिटिकल रिस्क है, एक राजनीतिक रिस्क है कि आप अगर आपने दोस्ती का हाथ बढ़ाया और आपने भेंट करी अपने पाकिस्तानी काउंटर पार्ट के साथ, तो उसके बाद कुछ आतंकवादी हमला हो सकता है।
अभी फौज की बात आई, Pakistan में जो फौज है उसने आधे समय खुद शासन किया और जब वो पावर में नहीं रहे तो उनके इशारे पे सिविलियन सरकार चलती रही। फौज भारत को किस तरह देखती है? क्या वो भारत को इस तरह देख रही है कि अगर मैं इनको ख़तरा ना मानूं तो हमारा एग्जिस्टेंस खतरे में पड़ जाएगा?
ये ठीक है। आ, कुछ सालों पहले आ, और शुरुआत में फ़ौज का ये मत रहा आ, कि भारत एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है और इस थ्रेट को हम इस्तेमाल करें आ, अपनी सत्ता को बढ़ाने के लिए, कि अपने लोगों को बताने के लिए कि बहुत बड़ा खतरा है। Pakistan में कहा जाता है कि देश एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है, ये पचहत्तर साल से नाजुक मोड़ चला आ रहा है।
चला आ रहा है।
और कभी-कभी जब जब मिलिट्री के जनरल्स सत्ता ले लेते हैं तो मजाक होता है Pakistan में कि वो कहते हैं कि मेरे अजीज़ हम वतनों, हमारा देश नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है और इम्तिहान की घड़ी है, इसलिए हम आ, हमारी हमको सत्ता लेना पड़ रही है। मगर अलग और समय में ये भी हुआ है कि आ, कि वो कंट्रोल कर रहे हैं दूसरी सिविलियन फोर्सेस को और अपने आप पीछे से, जैसे पिछले कुछ सालों में हमने देखा, आ, अपने आप या तो सेम पेज गवर्नमेंट या एक सिविल मिलिट्री टेंशन वाली गवर्नमेंट आगे काम कर रही है। आ, मगर फौज का में भी कुछ बदल रहा है पिछले कुछ सालों में। पहले की जो सोच थी कि भारत हमारा फॉरएवर एनिमी, हमेशा एक दुश्मन है, ये सोच भी थोड़ा री एग्जामिन की जा रही है और इस इस प्रोसेस को हमको ध्यान से देखना चाहिए।
जब जब लेकिन फ़ौज को ख़तरा महसूस होता है तब तब सिविलियन सरकार का तख्ता पलट हो जाता है। जैसे फरवरी 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी लाहौर के दौरे पर जाते हैं, फिर कारगिल होता है और अक्टूबर 1999 में नवाज़ शरीफ की सरकार गिर जाती है। इन दोनों घटनाक्रमों के बीच में क्या हुआ था, लाहौर दौरे और तख्ता पलट?
देखिए, लाहौर दौरे के बाद एक बहुत ही बड़ी पहल थी लाहौर भारत की तरफ से। शायद पूरे इतिहास में आप दो तीन बड़ी बड़ी पहलों की बात करें तो उनमें से एक थी। मगर मेरे ख्याल से गलती जो हुई कि उससे पहले बैक चैनल या फ्रंट चैनल से सेना से नहीं बातचीत हुई थी, नवाज़ शरीफ से तो ज़रूर बातचीत हुई थी। तो अगर आ, हम सेना से भी बात करते और उनसे पूछते कि भाई आप भी आ, इस इसमें सहमत हैं इस नीति से, तो शायद हमको कुछ अलग जवाब मिलता। खैर, वो हुआ, वो पहल हुई और जब इसको आगे बढ़ाने का समय आया तब मुशर्रफ ने अपना एक जो किचन कैबिनेट को लेकर, चार पांच जनरल्स को लेकर ये कारगिल में एक मिस एडवेंचर शुरू किया। और उसके बाद उस आपको याद होगा शायद कि उसी साल अप्रैल में वाजपेयी जी की सरकार एक वोट से गिर गई थी और वो एक केयर टेकर सरकार थी, मगर उनको केयर टेकर सरकार के लिए एक बड़ी सुरक्षा की चुनौती थी कारगिल में जो हुआ, और उन्होंने इस चुनौती का सामना किया और ये युद्ध हुआ। उसमें हमने मिलिट्री ने बहुत ही बड़ा रोल प्ले किया और काफ़ी रिस्ट्रेंट के साथ, संयम के साथ आगे लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस नहीं किया, फिर भी पाकिस्तानी ट्रूप्स को पिछाड़ा। और हमने अपनी डिप्लोमेसी भी बहुत बढ़ाई। तो उस समय हम यूएस में आपको याद होगा चार जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को क्लिंटन ने नवाज़ शरीफ को बुलाया और भारत की भाषा बोली कि जब तक आप वहाँ से पीछे नहीं निकलेंगे हम कुछ नहीं बात हो सकती आगे। और नवाज़ शरीफ को वहाँ से निकलना पड़ा और पाक फ़ौज को निकलना पड़ा। और उसके बाद नवाज़ शरीफ <laughs> को अप, अपना अपनी नौकरी खोनी पड़ी क्योंकि आर्मी उससे खुश नहीं थी। उन्होंने मुशर्रफ को निकालने की कोशिश करी, मगर मुशर्रफ ने तख्ता पलट किया और खुद फिर नौ साल के लिए वहाँ के शहंशाह बन गए।
तख्ता पलट के दो महीने बाद दिसंबर 1999 और आप यूरोप से आते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी के पर्सनल सेक्रेटरी, प्राइवेट सेक्रेटरी आप बनते हैं और आपका पहला क्राइसिस मैनेजमेंट जब इंडियन एयरलाइंस का विमान I C eight one four hijack कर लिया जाता है। वाजपेयी से क्या बात हुई थी कार में?
<laughs> जी, तो ये, मुझे ये सूचना मिली, सिग्नल जैसे ही प्लेन लैंड किया, उस समय प्लेन के अंदर वो सिग्नल देना मुश्किल होता था। आ, तो आ, मेरे कॉलीग थे प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में, उन्होंने मुझे कॉल किया, आ, बताया, तो मैंने प्रधानमंत्री जी को कहा कि एक प्लेन हाईजैक हो गया है और प्रिंसिपल सेक्रेटरी ब्रजेश मिश्रा जी तैयार खड़े हैं, आपको ब्रीफ करेंगे। तो उन्होंने ज़्यादा टिप्पणी नहीं करी, केवल बोला अच्छा, और बाहर देखने लगे, गाड़ी से सोचने लगे, क्योंकि Pakistan के बारे में और हाईजैक्स के बारे में वो बहुत कुछ समझते थे, बहुत कुछ जानते थे कई दशकों से। और जैसे ही हम लोग पहुँचे रेस कोर्स रोड उस समय तो फिर उनकी ब्रीफिंग हुई और उसके बाद क्राइसिस मैनेजमेंट मोड में पूरी सरकार चली गई क्योंकि वो हवाई जहाज़ जो पहले नेपाल से आ रहा था वो अमृतसर लैंड किया, अमृतसर से निकल के फिर लाहौर, फिर दुबई, फिर वापस कांधार गया। तो काफ़ी एक्शन था उस समय। और
और उस हाईजैकिंग के बाद भारत को तीन आतंकी छोड़ने पड़े। क्या वो भारत का डिप्लोमेटिक फेलियर था?
देखिए, इन इन स्थितियों में बहुत ज़्यादा निगोशिएशन होते हैं, तो कई चीज़ें मांगी गई थी हाईजैकर्स द्वारा, कई लंबी चौड़ी डिमांड्स थी और उस समय फैसला करना होता है कि आपको लोगों की जान भी बचानी है और हाईजैकर्स की डिमांड्स को भी समझना है। तो इस इसका निर्णय इतिहास देगा कि आ, क्या गलती हुई। ज़रूर गलती हुई, क्योंकि अगर हम उस प्लेन को रोक देते, एक तो पहले हाईजैक होने से रोकते, दूसरा उसके बाद जब हाईजैक एक बार हो गया तो फिर इनको हाईजैकर्स को न्यूट्रलाइज करते, तो ज़रूर उसमें कमी थी कुछ सुरक्षा में। मगर एक बार ये हो गया, ये भी साफ था कि इसमें Pakistan का हाथ था और जो बाद में जो तीन आतंकवादी छोड़े गए वो मेजर आतंकवादी, उनका टेररिज्म करियर शुरू हुआ वहाँ से और वो उन्होंने काफ़ी आतंकवाद में हिस्सा लिया। तो ज़रूर गलतियाँ हुई और मेरे ख्याल से हमारे सिस्टम ने उन गलतियों को समझा और उनको अब्जॉर्ब किया और शायद इसी कारण टचवुड आज तक और हाईजैक नहीं हुए।
कारगिल होता है 1999, हाईजैकिंग 1999। इसके बाद भारत ने रिश्ते सुधारने की कोशिश की, परवेज़ मुशर्रफ को आगरा आने का न्योता दिया। फिर मीटिंग हुई और होटल में एक किस्सा है कि प्रधानमंत्री वाजपेयी और मुशर्रफ के बीच अकेले में बातचीत हो रही थी और सिर्फ वहाँ जो नोट ले रहे थे वो लोग बैठे थे। फिर आपको कहा गया कि आप एक पर्चा लेकर वाजपेयी के पास जाएंगे और जैसे ही वाजपेयी ने वो पर्चा पढ़ा, समिट वहीं पे ख़त्म हो चुका था। क्या था उस पर्चे में और क्या बात हुई थी?
तो ये उस उस सुबह की बात है।
एक सॉरी फॉर मैं ये चाहूँगा कि आप आगरा समिट की कहानी भी बता दें और क्यों मुशर्रफ को भारत बुलाया गया था, इसके बारे में थोड़ा सा।
ज़रूर। तो उन्नीस सौ निन्यानवे में जब हाईजैकिंग का हादसा हुआ और उसके बाद वाजपेयी का फिर भी ये ख्याल था कि क्योंकि हम दोनों देश न्यूक्लियर हो गए थे कि कोई कोई ना कोई तरीका निकालना चाहिए जिससे हमारा एंगेजमेंट रहे Pakistan से। और Pakistan में तख्ता पलट हुआ था, वहाँ एक नया डिक्टेटर आ गया था। तो ये सोच थी आ, केवल वाजपेयी जी की नहीं मगर आडवाणी जी और जसवंत सिंह जी की भी कि आ, हमें कुछ नए नई सोच आ, लानी चाहिए इन रिश्तों में और ये Pakistan के नए डिक्टेटर को भी एंगेज करना चाहिए। उसी समय क्या हो रहा था कि जो Pakistan के एम्बेसडर थे यहाँ पे जहांगीर अशरफ काजी, अशरफ जहांगीर काजी, उन वो उनको मौका मिला आडवाणी से मिलने का, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर आडवाणी से मिलने का, और कई बार मिले और उन्होंने काफ़ी प्रभावित किया आडवाणी जी को और ये कहा कि मुशर्रफ कीन है आने को, मुशर्रफ के आने से कुछ बदल सकता है इन संबंधों में। तो फैसला किया गया कि चलिए देखते हैं, बुलाते हैं उनको। तो इस संदर्भ में 2001 में, जुलाई 2001 में मुशर्रफ को निमंत्रण मिला और आमंत्रित किया गया कि आप आइए आगरा और बातचीत करें। उस बातचीत में फिर से मेरे ख्याल से जो हमने गलती करी बाय हाइंडसाइट जो समझ में आती है कि हमने उससे पहले एक चैनल खोल के बातचीत नहीं करी कि क्या बात करेंगे, उसमें किस तरह की आउटकम्स चाहिए, किस तरह के डॉक्यूमेंट्स करेंगे, उसमें ख़ास बातचीत नहीं हुई। वो बातचीत ये थी कि चलिए आइए बैठें, बात करते हैं और जो निष्कर्ष निकलेगा वो हम देखेंगे। तो जब मुशर्रफ का यहाँ आना हुआ, मुशर्रफ की एक गुरिल्ला वॉरियर माइंडसेट था, तो उसको लगा कि जो मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं वो आके लें, तो कश्मीर के मुद्दे को हम यहाँ पे सॉल्व कर लें। वो वो माइंडसेट लेके मुशर्रफ यहाँ आए और जब मुशर्रफ से भेंट हुई तो जो एक ड्राफ्ट प्रधानमंत्री और मुशर्रफ के लेवल पे भी उस पर बातचीत होना शुरू हुई कि हमको क्या करना चाहिए। उसमें मुशर्रफ की डिमांड रही थी कि कश्मीर पे आपको हमको आगे बढ़ा जाए और जो आतंकवाद का मुद्दा है उस पे भारत को ज़्यादा संतुष्टि नहीं मिल रही थी इस ड्राफ्ट में। तो इस संदर्भ में बातचीत चल रही थी और फिर एक दिन मुशर्रफ, सुबह मुशर्रफ की एक ब्रेकफास्ट मीटिंग थी चौंतीस एडिटर्स के साथ और उनमें से दो तीन ने कैमरा भी लगाया हुआ था, मगर समझ ये थी कि ये एक क्लोज डोर मीटिंग है। आ, मगर उसमें उन्होंने कई बातें करी और फिर वो चले गए वाजपेयी जी के साथ मिलने इस मुलाकात में। तो ये साफ नहीं था उस समय कि क्या होगा, मगर एनडीटीवी ने वो फुटेज चलाना शुरू कर दिया लाइव, और उस समय ये नया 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 न्यूज़ टीवी न्यूज़ चैनल शुरू हुए थे चौबीस घंटे वाले, और वो सब चैनल्स पे आना शुरू हो गए। तो उससे ये प्रतीत हो रहा था कि ये लग रहा था कि आ, Pakistan का ही व्यू पॉइंट आगे आ रहा है, भारत इसमें कुछ खास कह नहीं रहा क्योंकि उसने बात करी वही जो Pakistan दोहराता आया था कि फ्रीडम फाइटर्स हैं कश्मीर में और कश्मीर का मसला सुधरना चाहिए और ये वो। तो इस इस बात का जो जब बातचीत हो रही थी अंदर वाजपेयी जी और मुशर्रफ में, तो क्लैरिटी नहीं थी कि, और इस समय वाजपेयी जी को नहीं मालूम था ये सब हो रहा है और देश में सब जगह लोग ये देख रहे थे। तो ज़रूरी समझा जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे उस समय ब्रजेश मिश्रा, उन्होंने मुझे कहा कि मैं निजी सचिव था प्रधानमंत्री का, कि भाई हमारे बॉस को तो पता नहीं ये सब हो रहा है, उनको बताना चाहिए। तो मैंने बोला बिल्कुल बताना चाहिए। तो उन्होंने कुछ लिखा, मैंने कुछ और देखा, मैंने कुछ और लिखा, मैंने उसको टाइप किया खुद और फिर मैं उस पर्चे को लेके गया अंदर, ये ये बताने प्रधानमंत्री जी को कि कि टेलीविज़न पे ब्रॉडकास्ट हो रहा है कि मुशर्रफ साहब ने कुछ बातें कही हैं, उन्होंने ये कहा है, कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स की बात करी है और टेररिज्म के बारे में डिनाइल दिया है, तो ये सब बाहर चल रहा है। और ये मैंने पर्ची उनको दी। तो मैं अंदर गया और उन्होंने उन्होंने देखा मेरी तरफ, उनको लगा कुछ बहुत महत्वपूर्ण बात होगी जो <laughs> कोई निजी सचिव यहाँ पे खुद आया है और मीटिंग को इंटरप्ट किया है। तो उन्होंने वो पढ़ा फिर और मुशर्रफ साहब को उस समय कहा कि जनरल साहब ये आपने क्या बोला। मैं तो उस समय कमरे से निकल गया, मगर उन्होंने कहा कि ये आपने ठीक नहीं किया और इस प्रकार की बातचीत हुई। मुशर्रफ ने डिफेंड करने की कोशिश करी होगी।
तो उसके बाद आ, वो मीटिंग आ, उस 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 समय से इंडिया टुडे ने ये रिपोर्ट दी कि मेरे वहाँ पहुँचने के बाद वो समिट कोलैप्स हुआ।
आगरा समिट खत्म होती है और उसके पाँच महीने बाद पार्लियामेंट पे अटैक होता है आतंकियों का। हमले से ठीक पहले उस समय के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी अपने गाड़ी में बैठकर संसद की तरफ जा रहे थे। फिर वो अचानक रुक गए। आपने उनको रोका था। क्या हुआ था उस रोज़?
जी, बहुत बड़ी घटना थी। उस समय इत्तेफाक की बात है कि प्रधानमंत्री के शेड्यूल में था, उनको पार्लियामेंट जाना था। तेरह दिसंबर का दिन था। आ, उनको मगर कुछ विलंब हो गया था, कुछ लेट चल रहे थे पाँच दस मिनट। तो ग्यारह बज के दस मिनट के करीब वो गाड़ी में बैठने गए या ग्यारह पाँच से कुछ ऊपर। और मैंने मैं निजी सचिव था उनके, उनका ऑफिस था सात रेस कोर्स रोड में तब कहलाया जाता था। तो टीवी ऑन था, उसमें था था कि राज्यसभा स्थगित, लोकसभा स्थगित। तो हमारे पास कई फाइलें थी जो प्रधानमंत्री नहीं देख पाए थे, उनको साइन करना था, उनको भेजना था। हम एक पॉलिसी रखते थे कि ज़ीरो पेंडेंसी, कि भाई हर हफ्ते सब साफ किया जाए, कुछ भी प्रधानमंत्री के निजी कार्यालय में नहीं रहे पेंडिंग। तो मुझे उस फाइलों की चिंता थी, तो मैंने बोला ये अच्छा मौका है, आ, वो पार्लियामेंट जाने वाले हैं, कुछ पार्लियामेंट चल नहीं रहा तो उनको रोका जाए। तो जब मैं बाहर गया तो वो कारकेड निकल चला था, तो मैं थोड़ा जॉग करते हुए और हाथ हिलाते हुए पीछे गया और सिक्योरिटी वालों को मैंने बोला कि ज़रा रोकिए, और गाड़ी का दरवाज़ा खोला। मैंने प्रधानमंत्री जी से कहा कि सर वो तो स्थगित हो गई है, अब कोई फ़ायदा नहीं जाने का, बहुत फाइलें पेंडिंग हैं, आप कृपा करके रुक जाएं तो अच्छा रहेगा, फिर वापस चलते। तो उन्होंने मुझे देखा, स्माइल किया थोड़ा कि ये तो अपने फाइलों के पीछे ही लगे रहते हैं, चलो ठीक। तो वो निकले गाड़ी से और आए, मेरे कॉलीग मेरे साथ थे जो कुछ हमने आधी आधी बांटे हुई थी फाइल, उन्होंने वो फाइल देखना शुरू किया और मैं मुझे फ़ोन आया हमारे पार्लियामेंट ऑफिस से कि सर यहाँ तो फायरिंग हो रही है। तो मैंने बोला क्या फायरिंग हो रही है? बोले कि आप देखिए टीवी पे भी कुछ आ रहा है, हमने सारा लॉक कर दिया, प्रधानमंत्री को नहीं लाना है। तो मैंने जब टीवी देखा तो उसमें ब्रेकिंग न्यूज़ शुरू हो गई थी कि पार्लियामेंट पर हमला।
और मैं तुरंत गया प्रधानमंत्री के पास, मैंने बोला सर आई टीवी देखते हैं, तो पार्लियामेंट पे अटैक हो गया है। तो वो आए, बैठे और फिर फ़ोन पे लगे और फिर उसके बाद अलग घटनाक्रम घटा। मगर उस समय जो ये इत्तेफाक था कि बाद में कहा गया कि ये जो आतंकवादी थे वो चाह रहे थे कि प्रधानमंत्री को भी हॉस्टेज लिया जाए। ये अमरीकी इंटेलिजेंस से भी ये बात निकली थी और एसपीजी जो Pakistan जो हमारे प्रधानमंत्री के प्रोटेक्शन ग्रुप है, तो उसके कुछ अधिकारी मेरे पास आए मुझे धन्यवाद कहने के लिए। तो मैंने बोला मुझे कोई सूचना नहीं थी, <laughs> मैंने केवल अपनी फाइलें कराने के लिए प्रधानमंत्री को रोका था।
कारगिल हाईजैकिंग और पार्लियामेंट अटैक, ये सब तब हुआ जब मुशर्रफ पावरफुल थे। कारगिल में तो वो उन्होंने सत्ता नहीं हथियाई थी, लेकिन सरकार उन्हीं की चलती थी एक तरह से। इसके बावजूद 2003 में हम शांति की पहल फिर से करते हैं। उसके बाद क्रिकेट डिप्लोमेसी शुरू होती है, 2007 तक चलती है कि हम हम उनके यहाँ खेलने जा रहे हैं, वो हमारे यहाँ आ रहे हैं। मुशर्रफ का जो कार्यकाल था वो भारत पाकिस्तान संबंधों के लिए कैसा था? मतलब मुशर्रफ सबसे पावरफुल लीडर्स माने जा सकते हैं पाकिस्तान के, कि उनका आर्मी पे भी दबदबा है और सिविलियन सरकार पे भी। प्रधानमंत्री वो अपनी पसंद का बनवाते थे, फिर भी रिश्ते सुधर क्यों नहीं पाए?
देखिए, अगर आप मुशर्रफ का असेसमेंट करें तो जो अर्ली मुशर्रफ था, तो दो मुशर्रफ उभर के आते हैं। जो पहले का मुशर्रफ था, जनरल मुशर्रफ, वो भारत के लिए नहीं ठीक था, क्योंकि उसने कारगिल किया, उसके उसकी देखरेख में आगरा समिट फेल हुआ, दिसंबर तेरह को पार्लियामेंट पे अटैक हुआ। मगर उसके बाद ऑपरेशन पराक्रम चला हमारे भारत की ओर से, जो एक मोबिलाइजेशन था हमारी फोर्सेस का, और एक एक तरह से ये एक कोअर्सिव डिप्लोमेसी थी कि आप अपना रंग बदलें Pakistan के लिए, नहीं तो हम आ, कुछ कर सकते हैं, हम फोर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ बदला मुशर्रफ में, और आ, 2003 में फिर वाजपेयी के भी मन में ये बात थी कि दोनों देश अब अभी न्यूक्लियर हैं, और वो जानते थे कि इस टर्म के बाद वो प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे, तो वो एक लेगेसी की भी बात थी, और वो एक लेगेसी अमन और शांति की छोड़ना चाह रहे थे इस रिलेशनशिप में। किसी तरह इस इस प्रॉब्लम को हम, इस मुद्दे को सॉल्व कर सकें, इस इसको इस रिस्क को कम कर सकें।
तो इसलिए उन्होंने फिर से पहल करी और 2003 में कश्मीर में उन्होंने बोला कि मैं फिर एक बार दोस्ती का हाथ बढ़ाता हूँ और 2003 में हमें एक सीज़ फायर मिला और 2004 में वाजपेयी खुद इस्लामाबाद गए। वहाँ पे एक डॉक्यूमेंट साइन हुआ जिसमें Pakistan ने ये आश्वासन दिया कि अब आतंकवादी हमले भारत पे कोई नहीं होंगे। The territory of Pakistan under the control of Pakistan will not be used for any attacks on India. तो ये एक लिखित में आश्वासन मिला भारत को। और आप देखें कि उस समय के 2003 से लेके 6-7 तक, कुछ लोग कहते हैं 8 तक, एक आ, शांति का वातावरण बना रहा। 2006 में फिर से कुछ मुंबई में अटैक्स हुए थे, 2008 में एक बड़ा अटैक हुआ, मगर आ, कुछ हमको हद तक शांति मिली। और मुशर्रफ की फिर सरकार कोलैप्स होने के बाद आ, ये मामला फिर से बिगड़ा, बदला। तो एक तरह से अर्ली मुशर्रफ और लेट मुशर्रफ में फ़र्क था और शायद वो कुछ सीखे अप, अपने यहाँ पे रहने पे। तो वाजपेयी ने पूरा प्रयास किया, एक बैक चैनल भी शुरू करी जिसमें बातचीत हुई जो मनमोहन सिंह के ज़माने में आगे चली, जिसमें शांति की बात हुई। तो काफ़ी उस समय प्रयास हुए और मुशर्रफ ने भी अपनी कुछ फॉर्मूला रखी जो आगरा के मुशर्रफ से अलग थी कि किसी तरह से कश्मीर की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए।
फिर आता है 2008 का साल और Pakistan में चुनाव होते हैं, सिविलियन सरकार आती है और मुशर्रफ को जाना पड़ता है छोड़ के। और मुशर्रफ जब जाते हैं उसके दो महीने बाद नवंबर 2011 में मुंबई पर अटैक होता है, आतंकी हमला।
नवंबर 2008
जी, उसका कितना इम्पैक्ट पड़ा था? क्या पूरी तरह बातचीत पटरी से उतर चुकी थी उसके बाद?
उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी, ये एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट था। इससे साफ हो गया कि Pakistan की तरफ से टेररिज्म ख़त्म नहीं हो रहा है, चाहे आप जितनी भी पहल कर लें। और इससे ये साफ हो गया था कि कुछ अब नया करना पड़ेगा भारत को, क्योंकि ये एक ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस था भारत के लिए, भारतवासियों के लिए। वो सारा 2008 का जो आतंकवादी हमला था वो टीवी पे चल रहा था, तीन दिन तक लोगों ने देखा था उसको। तो एक बहुत बड़ी घटना थी और भारत का विश्वास उठ गया था फिर Pakistan पे, क्योंकि 2002 में और फिर 2004 में लिखित में Pakistan ने आश्वासन दिया था कि अब कोई ऐसी घटना नहीं होगी, मगर चार साल के अंदर हो गई। तो इसके बाद आई थिंक भारत में सोच, नई सोच शुरू हो गई थी और मगर अभिव्यक्ति उस नई सोच की, नई नीति की हाल ही में हुई कि आ, मैंने किताब में ये लिखा है कि 2008 में हमको कुछ काइनेटिक एक्शन ज़रूर लेना चाहिए था। तो अगर हम 2008 में वो लेते तो शायद आगे का टेररिज्म नहीं होता, जो हमने 2016 में और 2019 में किया, उरी में और बालाकोट में, उस तरह का एक्शन हमें 2008 में अवश्य लेना चाहिए था। और एक और बात कही है कि विद परफेक्ट हाइंडसाइट, तो पूरे इतिहास को देखते हुए अस्सी के दशक में जो जो पंजाब में आतंकवाद हुआ और नब्बे में जो कश्मीर में हुआ, यदि हम अस्सी में कुछ एक्शन लेते इस प्रकार का तो शायद कश्मीर में हमें ये सब नहीं देखना पड़ता। कश्मीर में नब्बे के दशक में जब हो रहा था तब हम लेते तो शायद 2000 और 2008 का टेररिज्म रोक सकते थे। तो शायद इतिहास से ये हम सीख पा सकते हैं कि हमें टफ एक्शन जो हमने अब लिया, हमको शायद पहले लेना चाहिए।
जबकि भारत ने हमेशा बातचीत की पहल की। 2016 उड़ी अटैक से पहले 2015 में प्रधानमंत्री मोदी नवाज़ शरीफ से मिलने जाते हैं प्रोटोकॉल तोड़ के। इसके बाद 2016 में उड़ी होता है और कहा जाता है कि नवाज़ शरीफ और आर्मी में बन नहीं रही थी, इस वजह से उड़ी अटैक हुआ और उसके बाद भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक की। क्या कहानी थी उसकी?
ये ठीक है, Pakistan की इंटरनल डायनामिक्स चलती रही और काफ़ी जो आतंकवादी हमले हैं, भारत के लिए साफ़ है कि ये Pakistan की सेना या आईएसआई का हाथ इनमें हमेशा रहा है। तो ये कहना ठीक नहीं है, दिस इज़ इम्प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी कि भाई हमें पता नहीं था ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी। तो 2016, अब ये कहना मुश्किल है क्यों हुआ उरी में 2016 का अटैक, मगर 2016 में साफ है पठानकोट हुआ, शायद आर्मी नाखुश थी कि भारत के तरफ नवाज शरीफ बहुत करीब जा रहे हैं, तो 2016 में जो कश्मीर में हुआ और आतंकवादी हमले हुए, मगर उसके बाद भारत ने जो जवाब दिया 2016 और 19 में, ये एक मैसेज पहुंच गया कि अब भारत इस तरह के अटैक्स को चुपचाप नहीं देखेगा, मगर इनका रिटेलिएशन ज़रूर होगा।
इनका उत्तर दिया जाएगा। तो ये अब Pakistan के कैलकुलस में आ गया और एक एक तरह से हम कहते हैं कि आर्मी के लिए, Pakistan की सेना के लिए कॉस्ट बढ़ गया कि पहले ये एक लो कॉस्ट ऑप्शन माना जाता था। प्रॉक्सी वॉरफेयर आप करें, आपको कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं, आप सोलह, सत्रह, अठारह साल के लड़कों को ले लें और उनको भेज दें, मगर अब ये बदल गया।
2016 उड़ी अटैक, उसके बाद आपको बुलाया जाता है कि आप Pakistan जाएंगे। तो उस बातचीत में प्रधानमंत्री मोदी के साथ क्या हुआ? तो उन्होंने क्या ब्रीफ किया था Pakistan जाने से पहले आपको?
देखिए, कई विषयों पे बात होती है। उस समय मेरी ब्रीफिंग्स हो रही थी, प्रधानमंत्री जी से भी बात हुई लंबी चौड़ी। एक सवाल मैंने उनसे किया कि Pakistan की आवाम के, Pakistan के लोगों के लिए आपका क्या मैसेज होगा, क्या क्या कहूँ? तो उन्होंने सोचा एक दो मिनट और फिर कहा कि भारत हमेशा शांति के लिए खड़ा है और शर्त यह है कि दूसरी तरफ से भी शांति का पैगाम हमको मिलना चाहिए। तो ये एक तरह से मेरा मैंडेट हो गया जो पब्लिक डिप्लोमेसी में जब लोगों से बातचीत है कि भारत अभी भी शांति चाहता है। मगर उसके बाद से ये साफ हो गया था कि आतंकवाद के ख़िलाफ़ हमारा पोजीशन बहुत हार्डन हो गया है, अलग हो गया है। मगर जो बातचीत मेरी Pakistan में हुई दो साल की, हालांकि इस तरह की स्थिति थी कि हमारे संबंध अच्छे शेप में नहीं थे उस समय और काफ़ी हालात ख़राब थे, मगर फिर भी एक डिप्लोमेटिक स्पेस थी कुछ बातचीत करने की। वहाँ पे भी परिवर्तन आ रहा था, तब्दीली आ रही थी। इमरान खान 2018 में तब्दीली लेके आए थे।
तब्दीली आई रहे।
तो भारत देख रहा था ध्यान से इस इस सारे घटनाक्रम को और प्रयास यही था कि किसी तरह से ये हम अपनी मैसेज देते रहें और समझते रहें कि वहाँ अंदर क्या हो रहा है।
और 2018 में आर्मी ने प्रोजेक्ट इमरान लॉन्च किया इमरान खान को प्रधानमंत्री बनाने के लिए। उससे पहले आपकी उनसे मुलाकात हुई थी, क्या रुख था उनका भारत को लेकर?
जब मैं इमरान खान से मिला, मुझे नहीं लगा था कि बहुत आ, आ, कोई एंटी इंडिया उनका स्टांस है। और किताब में भी मैंने कुछ विवरण दिया है उनसे बातचीत का। तो आतंकवाद के बारे में भी मैंने उनसे बात छेड़ी और बताया और उन्होंने माना कि देखिए, जब कोई घटना होती है, बड़ी घटना होती है आतंकवाद की, उस समय बातचीत करना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है क्योंकि लोगों में आक्रोश होता है, और फिर भी उन्होंने ये इम्प्रेशन दिया कि उस समय ये मूड था कि कई पहल करें और भारत के प्रति भी पहल करें। और उस समय बोला कि आप एक कदम लेंगे, हम दो कदम लेंगे आगे, और इस तरह का नैरेटिव था। मगर इमरान खान का सरकार में अनुभव कम था और इस वजह से जब आर्टिकल 370 का जो कश्मीर में हम हमारा निर्णय हुआ तो उसको वो ठीक तरह से हैंडल नहीं कर पाए। उस उसमें वो अपने एक अलग ही पोजीशन ले ली जिससे उनको उतरना थोड़ा मुश्किल हो गया।
और हम आते हैं आर्टिकल 370 पे आपने जो बात की अगस्त 2019, और उसके बाद आपको Pakistan के फॉरेन ऑफिस से बुलावा आया। उससे पहले आपकी फॉरेन सेक्रेटरी भारत के विजय गोखले से बात हुई थी। उन्होंने वहाँ मिलने जाने से पहले क्या ब्रीफ किया था आपको?
तो मेरी फॉरेन सेक्रेटरी से बात हुई, विजय गोखले से। हम लोग हर महीने मिलते थे, हम लोगों की बातचीत चलती रहती थी, स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, क्या कहना है। तो मैंने उनको फ़ोन करके कहा कि मुझे बुलाया गया है। हम दोनों को पता था क्या कहा जाएगा क्योंकि उस सुबह फैसले हुए थे। उन्होंने मुझे ब्रीफ दिया कि क्या-क्या, उनकी भी बहुत सारी बातचीत चल रही थी, ब्रीफिंग चल रही थी दुनिया भर की, तो वो क्या कह रहे हैं। और फिर मैंने किताब में विवरण दिया है कि मैंने क्या कहा। तो कई पॉइंट उन्होंने कहे। एक, एक और बात मैंने आतंकवाद के बारे में कि Pakistan का क्या रोल रहा है, वो भी उसमें जोड़ी। तो कुछ उन्होंने उन्होंने मुझे काफ़ी ब्रीफिंग करी और पूछा मुझसे कि क्या होगा। मैंने बोला कि ये वही बात करेंगे और हमें भी अपनी बात रख देनी चाहिए, अपना पक्ष रख देना चाहिए। तो वही हम हमने किया, हमने भी अपना पक्ष रखा, आ, मगर हमने इसको बहुत ज़्यादा पब्लिक में नहीं उछाला। तो Pakistan को ये एक मैसेज दे दी थी।
और उस घटना के बाद भारत और Pakistan के रिश्ते और निचले स्तर पर चले गए। उन्होंने हाई कमिश्नर को निकलने का आदेश दिया और फिर उससे छः महीने पहले की बात है, फरवरी 2019, उस वक्त दोनों देशों के बीच जंग के हालात बन चुके थे पुलवामा के बाद। और फिर 27 फरवरी मेरे ख्याल से जब इमरान खान का कॉल आया था सोहेल महमूद का कि खान साहब बात करना चाहते हैं प्रधानमंत्री मोदी से, क्या हुआ था उस रात?
जी, तो ये 27 फरवरी की बात है और इस उस रात मुझे कॉल आया। आपको याद होगा घटनाक्रम कि बालाकोट हुआ था 26 को, 27 को Pakistan ने अपना उत्तर दिया था, कुछ उनके प्लेन आए थे एलओसी के पास और वापस जाते वक्त हमारा एक प्लेन जिसने एक एफ़ सिक्सटीन को गिराया था, उससे उसका पायलट अभिनंदन वहाँ पे लैंड किया और साफ़ हो गया था कि वो पायलट Pakistan की कस्टडी में है। तो इस संदर्भ में रात के करीब 12 बजे मुझे कॉल आया सुहेल महमूद साहब जो Pakistan के हाई कमिश्नर थे भारत में, उनका कि भाई हमारे प्रधानमंत्री आपके प्रधानमंत्री से बात करना चाह रहे हैं। तो विषय उन्होंने नहीं बताया। आ, मैंने चेक किया, किताब में मैंने नहीं कहा किससे चेक किया, चेक किया और मैंने वापस उनको ये जवाब दिया कि आ, मैं इस समय हमारे प्रधानमंत्री नहीं अवेलेबल हैं, आपको कुछ कहना है तो आप मुझसे कह सकते हैं और कोई भी मैसेज। उन्होंने कहा ठीक है हम चेक करते हैं और आपको बताते हैं। फिर उस रात मुझे फिर कॉल नहीं आई आ, आ, उस रात के बाद, और बाद में साफ़ हो गया है घटनाक्रम से कि क्या-क्या हुआ उस शाम को। तो ये मैंने एक उदाहरण दिया है कि भारत की कूटनीति या कोअर्सिव डिप्लोमेसी।
क्या भारत मैसेज देने की कोशिश कर रहा था कि हम बात नहीं करना चाहते?
देखिए, कई चीज़ें इसमें आप इंटरप्रेट कर सकते हैं, मगर उस समय भारत की मांग साफ थी कि पायलट को वापस किया जाए। कोई बातचीत का उसमें गुंजाइश थी नहीं, नेगोशिएशन की गुंजाइश नहीं थी। तो आगे का आप घटनाक्रम देखें और या जो घटनाएँ साफ होके आई पब्लिक में, तो एक तो Pakistan के पार्लियामेंट में इस बारे में बात हुई थी कि एक क्लोज डोर सेशन में, जब आपको याद होगा, एक पा, Pakistan के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने स्टेटमेंट दिया कि कुरैशी साहब आए थे, उनके साथ कमर बाजवा आर्मी चीफ आए थे और प्रधानमंत्री इमरान खान नहीं पहुंचे किसी कारण जो उनको आना था, और उन्होंने कहा कि आ, उनकी टांगें कांप रही थी, माथे पर पसीना था, उन्होंने कहा खुदा के वास्ते इस पायलट को छोड़ दिया जाए। उसके अलावा जो आ, हमें पता चला कि वहाँ के डिप्लोमेट्स को बार बार समन किया गया, वेस्टर्न डिप्लोमेट्स को, यूएस, यूके, फ्रांस के, और उनको कहा गया कि देखिए भारत आ, कुछ गड़बड़ करने वाला है, शायद नौ, नौ मिसाइल्स हमारे ऊपर छोड़ने वाला है, आपको कुछ करना चाहिए इस बारे में। तो उनका ये असेसमेंट था कि Pakistan वाज स्पूक्ड, Pakistan डरा हुआ था, नर्वस था, और भारत को भी ये मैसेज डायरेक्टली वहाँ पे इस्लामाबाद में दी गई हमारे हमारे जो डिप्लोमेट थे उस समय।
तो ये इस बात का मैंने उल्लेख किया है किताब में कि Pakistan को साफ था कि भारत कुछ एस्केलेशन करने वाला है अगर ये पायलट को वापस ना किया जाए, और उस रात को हमको आश्वासन मिला कि वो पायलट वापस कर दिया जाएगा और अगले दिन इमरान खान पार्लियामेंट में ये स्टेटमेंट देंगे। तो उस बेसिस पे हमने बोला ठीक है। अ, अगले दिन अ, इमरान खान का स्टेटमेंट आया पार्लियामेंट में, वो बैठ गए इस विषय का, इस बारे का, इस बात का उल्लेख करे बिना, और फिर उनको कुरैशी साहब ने बोला कि आप ये तो भूल गए, तो फिर खड़े होके उन्होंने कहा कि एक एज अ पीस जेस्चर हम इस पायलट को भी रिलीज़ करेंगे। और तो उससे साफ हो गया कि वो होगा। और अगले दिन वो पायलट एक मार्च को हमारे पास वापस आ गए। उसका कोऑर्डिनेशन सारा मैं कर रहा था यहाँ से, वहाँ पे हमारे एयर अटैशे थे, रेड क्रॉस था, कई लोगों से बातचीत हुई। मगर ये जो पूरा किस्सा है ये दर्शाता है कि भारत की जो कूटनीति थी उस समय सफल रही, क्योंकि एक ऑब्जेक्टिव था साफ कि पायलट को वापस लाया जाए और हर तरह से जो और सहयोगी देश हैं उनके थ्रू और डायरेक्टली और अपने प्रेशर के थ्रू ये मैसेज पहुंच गया था Pakistan को।
अब हम करंट सिनेरियो पे आते हैं। Pakistan में 8 फरवरी 2024 को चुनाव हुए और अब तक सरकार नहीं बन सकी है। फौज चाहती थी कि नवाज़ शरीफ बने, फिर गठबंधन की मजबूरियाँ और शहबाज शरीफ के नाम पर सहमति बनी, लेकिन बिलावल भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि हम कोई मिनिस्टीरियल पोजीशन लें और हम किसी बंधन में बंधें। तो ये चल क्यों रहा है? क्या फौज के साथ जो सिविलियन पार्टियां हैं उनका गठजोड़ नहीं बिठ पा रहा है?
देखिए, यहाँ पे दो तीन बेसिक प्रॉब्लम्स हैं। ये गठजोड़ की राजनीति जो चलती रहेगी कि फ़ौज का जो हाथ है इसमें थोड़ा कमज़ोर हो गया है, क्योंकि जो हम देख रहे हैं आज Pakistan में वो एक नए Pakistan और पुराने Pakistan के बीच की टक्कर। नया Pakistan क्या है? उसमें इमरान खान है एक सिंबल, और उसमें Pakistan की के नौजवान हैं जो 50% जनसंख्या 250 मिलियन की 30 साल की उम्र से कम है। तो इनमें जो टक्कर है, पुराना Pakistan जो है, जो आर्मी फ़ौज का Pakistan है और इस्टेब्लिशमेंट का Pakistan है, उसके अंदर कई तरह के जो पार्टीज़ हैं, सिविलियन गवर्नमेंट्स जो फ़ौज की मदद से पावर में आते हैं, सत्ता में आते हैं, फिर फ़ौज जब नाखुश होती है तो चले जाते हैं। तो ये इस पुराने Pakistan और नए Pakistan में टक्कर है और इसका, इसकी तुलना जो ये चुनाव हुए हैं, लोग इतिहास में अलग और चुनावों से कर रहे हैं। 2018 में भी इसी प्रकार का चुनाव हुआ था, इमरान खान को चुना गया था, नवाज़ शरीफ उस समय जेल में थे। फ़र्क ये है कि अब जो एक जो पॉली क्राइसिस है, जो संकट है Pakistan के सामने, जो आर्थिक और राजनीतिक और सुरक्षा का मिल मिलजुल के जो संकट संकट खड़ा हुआ है, तो उस प्रकार का संकट नहीं था तब। दूसरा, जो लोगों में आक्रोश है आर्थिक व्यवस्था के कारण और और कई कारणों के कारण, वो अब नहीं, वो उस समय इतना नहीं था जो अब है। तो इस समय साफ है कि इतनी रिगिंग की गई कि जो इमरान खान की पार्टी को, इंडिपेंडेंस को सौ से कम, लगभग सौ सीट्स मिली, अगर नहीं होती इतनी तो टू थर्ड्स मेजॉरिटी शायद मिल जाती, 180 सीट्स या और ज़्यादा मिल जाती। तो इस कारण बिल्कुल एक अलग सिनारियो पैदा हो गया है और आर्मी में भी उसके अंदर, फ़ौज के अंदर कुछ ऐसी आवाज़ें हैं जो कह रही हैं कि ये हम इतना ज़्यादा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ी बहुत रिगिंग आप कर लें वो संभव है, मगर आप बिल्कुल ही रिज़ल्ट को उल्टा कर दें कि दो तिहाई <laughs> लोग बोल रहे हैं कि हमको ये सरकार चाहिए, आप बोल रहे हैं नहीं हम अपनी सरकार बनाएंगे। तो एक ये प्रॉब्लम है। दूसरी इतिहास में आप देखें 1977, तब क्या हुआ था, भुट्टो ने भी बहुत ही ज़्यादा इलेक्शन रिगिंग करी थी और उसके कारण सरकार तो बना ली मगर बहुत ही जन आंदोलन शुरू हो गए थे। उसको रोकने के लिए मार्शल लॉ डिक्लेयर किया और फिर ज़ियाउल हक ने सत्ता पर कब्ज़ा किया और भुट्टो को फांस फांसी पे टांग दिया फाइनली।
तो क्या वो सिनारियो हो सकता है कि फ़ौज फिर से आ, आ जाए, पूरी सत्ता ले, या ये सिनारियो कि फ़ौज कंट्रोल करे, या 1970 का सिनारियो जब एक लगभग फ्री और फेयर इलेक्शन याह्या खान ने किया, मगर मैंडेट मिला मुजीबर रहमान को जो जेल में बंद थे उस समय इमरान खान की तरह, और मैंडेट नहीं दिया गया, मैंडेट की चोरी हुई और पाकिस्तान दो टुकड़ों में बट गया। तो इस समय पाकिस्तानी जो विशेषज्ञ आप देखेंगे टीवी पे बात कर रहे हैं, तो इन तीनों सिनारियोज की बात कर रहे हैं। क्या पाकिस्तान टूटेगा, क्या पाकिस्तान में फ़ौज फिर से सत्ता लेगी, या पाकिस्तान 2018 की तरह फिर से कंट्रोल कर देगी, इमरान खान के साथ डील कर देगी, बोलेगी आप जाके लंदन में बैठिए, फिर आपको तीन साल में हम बुला लेंगे।
तो अभी जो चल रहा है उसमें बहुत संभावना है, अगर सब ठीक चला तो कि शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री होंगे, पीएमएलएन और पीपीपी का गठबंधन होगा। उस सिनेरियो में भारत के साथ रिश्ते कैसे हो सकते हैं?
देखिए, अभी आ, कहना मुश्किल है क्योंकि भारत के साथ जो रिश्ते हैं वो जिस जब भी चुनाव होते हैं उनमें उसका दोबारा आंकलन किया जाता है। Any election is a time to rethink, fresh thinking, fresh mandate. तो पहली बात यह है कि पाकिस्तान से क्या पहल होगी और क्या इतने सारे क्राइसिस से घिरे हुए पाकिस्तान में वो बैंडविड्थ है कि वो बोलें कि चलिए भारत से दोस्ती करते हैं। तो एक तो सवाल या निशान इस पर है कि पाकिस्तान की तरफ से क्या पहल होगी। दूसरा, भारत इस समय व्यस्त है अपने इलेक्शन में और हमारे चुनाव होने वाले हैं, तो जून जुलाई के बाद शायद कुछ देखने को मिले, तो हमें देखते रहना होगा, शायद कुछ पहल हो। इस ये भी याद रखना ज़रूरी है कि पाकिस्तान ने हमारे हाई कमिश्नर्स को वापस भेजा और पाकिस्तान ने ही आर्टिकल 370 के बाद रिश्तों को कम करने का फैसला किया। क्या पाकिस्तान वो पहल करेगा? तो संभावना है, but I have been saying let's look at it with cautious optimism कि शायद हो, देखते हैं।
हमेशा पाकिस्तान को लेके एक सोशल मीडिया पर बहस चलती है, जो फ्रिंज एलिमेंट्स हैं कि पाकिस्तान बर्बाद हो जाए, कंगाल हो जाए, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल होता है। लेकिन एक पाकिस्तान हमारा पड़ोसी है, और उसको आप नकार नहीं सकते, उसको हमेशा के लिए हटा नहीं सकते। तो एक स्थिर और पीसफुल Pakistan भारत की सेहत के लिए कितना ज़रूरी है?
देखिए, Pakistan की स्थिरता और सेहत आपके हाथ में नहीं है। Pakistan की स्थिरता और सेहत पाकिस्तानियों के हाथ में है। उनको खुद फैसला करना है किस तरह का Pakistan उनको चाहिए। मगर ये कहना ज़रूरी है कि Pakistan जो at the best of times unstable रहता है, कुछ अस्थिर देश है, एबनॉर्मल देश है, इसी वजह से चार युद्ध हुए हैं, आतंकवाद आया है, और an an even more unstable Pakistan जिसमें टूटने का डर हो या जिसमें जैश ए मोहम्मद के टेक ओवर का डर हो, तो वो भारत के लिए और भी एक बुरा विकल्प है मेरे ख्याल से। तो भारत के लिए जो विकल्प है वो एक नॉर्मल Pakistan का, जो आतंकवाद को इस्तेमाल करना बंद करे, जहाँ आर्मी के बदले साफ़ हो जाए कि कौन उस Pakistan के लिए बातचीत कर रहा है, और जहाँ उनकी जो अर्थव्यवस्था है वो सुधरे। तो भारत के लिए एक ऐसा Pakistan ज़रूरी है जो सबसे पहले आतंकवाद ना एक्सपोर्ट करे, बट उसके अलावा एक स्थिर Pakistan भी मेरे ख्याल से भारत के हित में है।
अब मैं अपने आखिरी सवाल की तरफ चलता हूँ। सोशल मीडिया की जो भाषा है वो रियल डिप्लोमेसी से कितनी अलग होती है, या फिर रियल डिप्लोमेसी सोशल मीडिया से कितनी अलग होती है? और क्या सोशल मीडिया के आने के बाद, जो आपने अपनी किताब में भी जिक्र किया है क्वाइट डिप्लोमेसी, उस पर कोई असर पड़ा है?
देखिए, सोशल मीडिया एक बहुत ही प्रभावी टूल है और असलियत Pakistan की सोशल मीडिया में झलकती है। जो आपको ऑफिशियल नैरेटिव्स और ऑफिशियल मीडिया प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक में नहीं मिलते, वो आपको डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया में वो कहानियाँ आपके सामने साम, सामने आती हैं। तो ये ज़रूरी है कि जो नया Pakistan है, जो बदलता Pakistan है, हम उसके सोशल मीडिया को भी ध्यान से देखें। और आप अगर उनकी बातें सुने आजकल के जो आपके काउंटर पार्ट मीडिया हैं वहाँ पे, वो इस तरह की बातें कह रहे हैं जो उनके इलेक्ट्रॉनिक चैनल कभी नहीं कहेंगे। और मेरे ख्याल से Pakistan के जो नौजवान हैं, जो जो नौजवान तबका है, उसके एस्पिरेशंस उसी प्रकार के हैं जैसे विश्व में कई किसी भी जगह नौजवानों के होंगे और भारत में भी विशेष रूप से। तो उनके भी एस्पिरेशंस वही हैं और इसी में एक झलक मिलती है ऑप्टिमिज्म की कि क्या Pakistan बदल सकता है और एक नॉर्मल मुल्क बन सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। और ऐसे ही दिलचस्प किस्सों, निजी अनुभवों के बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं तो आपको ये किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए। भारत और Pakistan के रिश्तों पर एक मुकम्मल अकाउंट है ये। ये किताब पब्लिश की है अलेफ पब्लिकेशंस ने और नौ सौ निन्यानवे रुपये की है। आपको अमेज़न पे कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस इंटरव्यू के लिए। हम चाहते हैं कि आपने जो आईएफएस के दौरान रशियन सीखी उसमें आप हमारे दर्शकों को कुछ कहना चाहें तो।
ज़रूर। स्मात्रीते लल्लनटॉप।
इसका मतलब सर?
इसका मतलब देखते रहिए लल्लनटॉप।
देखते रहिए लल्लनटॉप। शुक्रिया।